इस फिल्म को लेकर और क्या खने सेंगे इस फिल्म के बारे में सबसे पहले में क्लालतिन का मुहरत है आज और प्रोडिक्सर डॉक्तर राजस कुमार जी कुमार राहुल जी सुपर मुजिक और स्टीयस फिल्म्स डिरेक्टर धिरू यादो जी स्टोरी राइटर कुमार राहुल जी और अकलाख खान जी मुजिक डिरेक्टर धननजे मिश्रा जी और जितने भी लोग इसमें हैं ये आदित समराट ये चोटा बचाए भी इस पनिम्हें में हैं सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि आप लोग इस मुहरत में आये और इस तो सुषोवित किया और इसके साथ आप मैं सबसे बड़ा धन्यवाद देना चाहूंगा अपने ओडियंस को और भोजपुरी के दर्शक हैं जिनको हम लोग भगवान मानते हैं और जो आज भोजपुरी को अश्रवाद देकर के अपना प्यार देकर के आज भोजपुरी को उस लेवल पर लेकर के चले गए हैं जहां पर क्रियाटीव फिल्म भी करने की हिमत हो रही है हम लोगों को और इसी क्रियाटीव फिल्म के जो कोशिश की जा रही है और उसी में पॉलेटिकल पॉइंटे भी और इसमें लव का भी बहुत सारा कुछ दिखाया गया है और हां जैसे जो आपका जो कहना है कि काफी धूम धढ़ाका है तो वह ही है और फुल इंटर्टेनिंग और एक है काल्पनिक बट रियलिस्टिक लाइफ के अधारिपी आप तो क्या करने अब हम कुछ नहीं बता सकते हैं अच्छा बता है यह हमारे बड़े भई आज बहुत कुछ के बात है कि लटेन फिल्म में हमको बड़े भई के दोरा चांस मिला इस मोवी में करने के लिए और इसमें को फैद देखे जिखे शकेंडिक का परियासा है तो आप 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 जो भी होगा अच्छा हीं आप आप आपार यह जी वरलातें बहुते कच्छी मोवी है और यह क्या बोलता है रलीलस्टिक और टुस्टिक और दिखिए लωνे इफ है की अध・व्या थ्ज राईजर एफ जो नहीं तो तुम जान से मारोंगा वो मेरा भाई है और वो तो बोलता है कि जैसे मैं संतुस्राने को जानता नहीं हूँ अलदा बेष्ट मेरे भाई समय तुम अगे चले जाओ तुम किसी को मत पहशनो तुम जागरी का अंत्रीक्षी में तुम नहीं बास करो जो सकते पहले मैं उसको वी्ष्ट करना चाहूंगा कि आपने यह सोचा और आपने यह कहा। मामला जो है मामला कुछ नहीं था एक महबबत थी एक प्यार थी अगर हमारे फादर अगर हमको डाटते हैं इसका मतलब नहीं होता कि वो हमें मारना चाहते हैं और वो हमसे नफरत करते हैं तिक उसे परकार से परमुद से मैं महबबत करता हूँ और बहुत जादा महबबत करता हूँ उसी में एक डांट रही थी इसको कोई ऐसा नहीं कुछ लेने की बात नहीं थी और अगर बुल लिया वो काता है कि मैं संतुसरणू को नहीं जानता हूँ तो अच्छी बात है तुम बहुत बड़े स्टार बन जाओ और मैं छोटा ही रहना चाहता हूँ छोटा रहने में जो प्यार मिलता है न वो बड़ा आप बन करके नहीं मिलता हूँ आपका कहना सही है मैं खिसारी लाल जी का बहुत बड़ा भक्त हूँ जहां तक इस मैटर पर जो है यह रियल चीज है कि मैं खिसारी लाल जी का भक्त हूँ और मैं सिर्फ उनी का भक्त नहीं हूँ मैं उन सभी लोगों का भक्त हूँ जिन्होंने मुझे ए ओपर्चुनिटी दिया और उसके बाद तब जाकर भरश्रमा जी संभाले देन आफ्टर मनोश्तिवारी जी संभाले पवन सिंग जी खेसारी लाल जी निरहुआ जी रभी किसंग जी तब तो असन्तों स्रीनों जी को मिला है तो मैं काता हूँ कि यदी हम अपने सिनियर्स के ऊपर अगर किसी तरह की कोई बात होते है और उस पर अधी हम नहीं जागते हैं तो दिन आफटर हमारे भी जुनियर क्या करेंगे हमारे उपर भी कुछ अत्याचार होगा तो फिर वो भी कुछ नहीं बोलेंगो सब्सक्राइब को मैं स्वहार kuv रहना नहीं चीए विहार से बाहर करेंगे है क्वेश फिलिंग को नहीं समझे वो इंसान है नहीं क्योंकि एक क्लाकार वो होता है जो हर दिन आपकी जीवन की खुशियों के बारे में दूचतTO है यहां आपका birthday party हो आपका किसी बितर rapid साधी की चीज़ हो तो कहीं न कहीं सोचता है क्य है क्या खुशियों होंगे आप यहां से प्रथा यह झाने लुए द और किंगे अंने हर् 2 फिल्म किस दर्था नहीं यह तो पुश्च यह जो है रहा है कि कफी दह्मागदार लग रही है मारे आप सब्सक्राइब गए और आपके भी बच्पन से जुरा होगा कहानी जुरा होगा कि नहीं बशतुर है कि ठीट को लेकर बहुत बहुत अच्छे बहुत अच्छा लगए है बहुत अच्छा लगन पहले टाइटल भी नहीं कहा है दो सूटिंग हम जनवरी परदे प्याने का भी नहीं बोल शक्ते अब शुटिंग करने दीजिए उसके बाद तो मुलाकात होती रहेगी तो पहली मुलाकात थे यह प्रीनात में था लालतेन में छोटा भाई है बहुत अच्छे डिरेक्टर है और में तो बहुत सीखा है उनसे उनके साथ काम किया है दीरु भाई इस वेरी टैलेंटेड और इस फिल्म इंजिस्टीज में गिने चुने डायक्पर में है इस वेरी इस वेरी पर अच्छे अच्छे उनके चुने लिए और इनके बाद जन्वरी में हम लोग बसंफ्णी के बाद रिलिच करेंगे शूर और भी आपकी एक फिल्म आनने वाली है यह जाए दो पिल्मे आने वाले है दो अध zeigen चाए अयह तो मेन दोनों बन के कंपलेट यह वा कि कहले कर लोई नायो ना tud जब से में मिला ताप इसकी वार। आप्से और शाया करते है। नई जब कुछ नहीं कर रहे हैं अगले subject विए तयार करें उखते हैं अगले subject लिए जब दोचिति इसके बिढ़ा है? अब ही नोच ने लग जाएंगे, अभी नहीं बताएंगे, दिसंबर में 15 से 20 दिसंबर के बीच में हम लग अनाउंस कर रहे हैं, टीम कन्फर्मड हो चुकिये, आप पावर तुबस आने पे बताया जाएगा, अब लोग को देखता हूं तो एनरजी भर जाता है, क्योंकि अब लोग कल रात को पास बज़ तक तो शार बज़ तक हम लोग के साथ में थे और हम लोग गाने के शूटिंग किये थे लाम बेरेस फिल्म का जिसमें 7 बज तक गाने की शूटिंग में वहास से फिर शूटिंग पेक अप करके घर पर आया, तो सर गहंटा सो है फीर छोट तो भी मेरे से हो सब कि आसी बाद दील से दूँ और यह लांटेन, लांटेन बोले तो संतोश रंडु यादो विहार के तोर पर कर दखा जाए तो हम इनके राज़र बहुत-बहुत बधाईब लांटेन के पूरे टीम के डिरेक्टर, पॉडूसर और तमाम अप मिडिया के भी सब लोग के बधाईबा और अभीन अंदर भाई आपको अजबनन कहा होगा कि यह लालटेन फिल्म है आना अगर तो आपने नहीं पूछा कि आपने आर्जेडी जुएंट के लिखा मैं जानता हूं कि यह आर्जेडी के परसंसक हैं, इसमें कोई दो रहे नहीं है और मैं बेक्तिकत मैं भी अर्डेडी के परसंसक हूँ, अगर भष्कूरिया काका को पिहार में अगर किसी भी जगह पे और किसी भी टाइम में अगर जहुरत मंद चीज़ पे अगर मैंने किसी नेताओं को याद किया है तो मुझे राज़त के लोगों नहीं मुझे मदद किया है, मुझे बाकी लोगों नहीं मदद नहीं किया है और तेस परताप प्यादव विक्तिकत मेरे बहुत अचे मीत्र है और छोटू छली है भाई जो की भुष्कूरी के बहुत चहता है श्टार कलाकाद जिसको मैं अपने सग्य भाई से ज्यादा खुन से बढ़कर मानता हूँ उसके बाद ही इस धर्ती के कोई भी गायक को मैं प्यार करता हूँ वैसे प्यार तो मैं सबको करता हूँ सबको एक बराबर एक नजरीय से मेरे नजर में स्टार है नया गायक हो या पुराना गायक हो मैं सबको प्यार देता हूं और एक ही नजर में देखता हूं लेकिन अगर उसमें से बट सम्तिंग इस बेटर दर नतिंग जहां कुछ नहीं वहां बहुत कुछ में रहे तो छोटू चलिया तो उन्हीं के बदूलत में राज़त परिवार म आपके आत पास बहुत सांब सेाल है मैं गायक तो हूं नहीं लेकिन मैं क्या आउनगा लेकिन हाया है की गायकों का बिछ्प्परा तो पर एक गून.? लेकिन गायक नहीं है और गायक बनना भी नहीं है मुझे वाजपूरीया काका नाम अगर मुझे विलाते है गायको का ही देने और गायक लोगों नहीं इतना प्यार दिया है कि आज करकारों का कालाता हूं जब कि आज देख्वीज आपको बताना चाहूंगा कि आज Facebook में ने जिस आफते हैं और अस्थी जो गायक गाना गाने उनके हाप उन्हों को बढ़ावा देते हैं। तो मेरा उन्हों सेゃही कहना था कि मैं कभी किसी को नहीं बोला हूँ कि अस्थील आप गाई है। हमेशा मैं अस्थील के भी रोध किया हूँ और आज भी करता हूँ। लेकिन लोगों ने लांचन लगाया है तो उससे कोई फर्क नी पड़ता है मुझे, मैं हमेसा कलाकारों को चिलाया हूँ, डाटा हूँ, बाई गलत मत गाओ, वहले उनके साथ रहता हूँ, लेकिन मैं बिरोध करता हूँ, जिसको पता होगा, जिस गायकों के करी में रहा मैं पवं संन कहीं नहीं, मैं भोस्पुरिक वैसे हर गायकों के साथ मज़ पर जाता हूँ जहा मुझे बुलाया जाता है, और मेरा काम है जाना, इसके लिए कि पब्लिक मुझे बुलाती हैρο, यह मुझे वह आयोजग बुलाते हैं, तो मैं जाता हूँ पियार करने के लिए रही बाद गंदे गाने की तो मैं बिल्कुल मानूंगा कि पवन जी भी और खेसारी जी हो या कोई भी हो सब लोगों ने गाया है वक्त के साथ और पब्लिक ने प्यार दिया है पब्लिक की गलती है कि क्यों इतना भीवर आज अच्छे गाने जैसे मैंने अपने चानल सेचे गाना रिलीज करता हूं काका इंटर्टेन्मेंट से तो हजार दूआदर भीवर नहीं मिलते हैं जो किसी को बेत्तिकत नहीं जानता है तो उससे क्या फरक पड़ेगा पवन सीम को पवन सीम बनना था बन गया खेसारी जी को खेसारी बनना था बन गया दिने जी को दिने जी बनना था बन गया बजपूरिया काका कलाकारों के प्यार से बजपूरिया काका बन गया कि यह गर्व की बात है सोभागे की बात है घमंट की बात तो नहीं रही बात पवंची की खेसारी की खी फंच्रीक्क तुम्मा में दिुम्हें कि और और में मैं खुश्ची आ उनके साइस के निया खुछ कि जब कि इस तारर वेशील गाना अज दिए, आप मेडिया के माध्यम से मुझे जितने मंचों पर आप लोगों में देखा होगा साइद मुझे लगता है कि 99 से लेकर आज तक डैट टूटील मैंने 1200 से ज्यादा मेरे थुरू हुए है इस मुंबई की धर्ती पर पहले सी बिढ़ा होता था रंगा रंगा रंग कारेकर्म नहीं होता था रंगा रंगा रंग सुझाद करवाने वाला मैं हूँ वस्पूरिया कागा हूँ यह जितने लोगों को मैंने गवाया है आप पीछले हाँ पुराने ल बोला है कितने कना मुझ जीतने लोगों को आपने मंच पर देखा होगा मेरे साथ मैंने सब को माना किया होगा तो पुछिए गा कि बोजपुरिया काका ने बोला है कि ने लेकिन वहाँ प्या करेंगे पुब्लीक अदर सब्सक्राइब कलू की गाना आया था साल भर पहले उस बचे को प्यार मिले कलू ने मा की उपर इतना बढ़िया गाना गाया था इतना अच्छा गाना गाया था उस गाने को आज भी मैं सुनता हो वह गाना जब कलू का रिलीज हुआ था तो दो दीन में दो दीन में आप मानोगने दस हजार भी देखने वाले नहीं थी और उ मिल्कुल संत्क्रण करते हैं सामने सब центр को तर साम कर है कि तyuँने से मैंसा थेल यहां वह जानता है मुन पर बोलते हैं कि अ शंचोिना जिरी किया मैं कभी किसी का मैंनेजर ऑस्पुलते कुई आप पुरी उनलिकर के लिए कोई सबसे मेरा जूडा हूँ है कि मैं उन्हें पूर्ण करके कंद ऐसी क्या हूए.. तू जो सभएक देखली है कि अधाल यू来 जितनी सकी हूँ है.. तब कुई पत्रता है। श्रिलता श्रिल गाने गाना उसके बाद एक दिन आप ये कहो कि अब मेरा काया कल्प हो गया है अब मेरे अश्रिल गाने बंद कर दिया है तो सारे पाप धूल दाएंगे गंगा नाने से मैं जहां तक अपने ओडियन्स इस चैनल के माधम से जिदने भी आप लोग है मडिया बंद हो मैं उनके माधम से कहना चाहूँगा कि अश्रिलता और साही तिंख अगर सिर्फ मिठास परोसेंगे तो डाइवटी हो जाएगी इसके लिए जिन्दा रहने के लिए नमकिन भी ज करते रहती हैं मुझे अपना चोटा भाई मानते हैं तो असलिलता की जहां तक बात है तो मैंने मानता हूँ कि भूजपूरी असलिल होती तो हमारी ओडियन्स इतने पागल नहीं है तो हम लोग इतना उचाहिपुले के चले है अभी आपके पास काका खड़े इनों का कि सार अभी प्रणा चाहता हूं यह दोर था कि लोग डबल मिनी के गाने सबने गाया है लेकिन आगर आज सब किया है मैं बोल रहा हूं मैं भशपूरी के तमाम गयकों की बात कर रहा हूं तमाम में से भरत सर्मा जी गोपाल राय जी मदन राय जी महेंदर मिसिल भिकारी टाको ग गलत गाये जाही यह हम भी मानते हैं कि सील एक दार था लोगों ने गाया हे लेकिन अज अगर मौका मील रहा है सब को सुधृरने का सारे गायक अगर अपने आपको अफ्शुतार है नई भैम, मुझी अब नया गाना गाना है, एस्तिल गाने नहीं गाना है, तो उसे सुधारने का मौका देना चाहिए, और एस्तिल का विरोथ करना चाहिए, यह नहीं किया, अगर किसी ने गा दिया तो उसको लाठी लेकर पड़ जाओ, मारने लगो, जी दिन आपने प्यार दिया, तो उसको चान पे पहुँचा है उसी गाने को सुनकर आज ये खेसारी भाई किया गाना आया है उस गाने का बोल है कि ठीक भाई आप लोगों ने सुना होगा मतलब उस गाने का कोई मिनिंग नहीं है मेरे नजरों में कोई मिनिंग नहीं लेकिन आज वो कहना बड़ा हीट है। खेसारी लाग तो नहीं किया, खेसारी तो गाना छोड़ दी है, कमपनी तो नहीं की, पब्लिक ही किया है न, तो उसमें सबसे बड़ा तकलीफ है कि अपने सुरोता, हमारे दर्सकों की कमी है कि जो गंदे गाने को एक्षप्टिव करती है, गंदे लोगों का मंच क्यों करवा तो आप उनकों क्यों मंच पे गुला रहे हैं, आप उनकों क्यों सो दे ना है, आप ब़िशकार करिए, बुलाओ के घर पे एक डमात की तरह और गलीयाओ के आप चोर की तरह तो यह गलत बात है न, आप रही है तो एक पानी पर रही है, मैं भी मानता हूं कि हा खेसारी जी एक मौका दीजिए, मौका दीजिए सुधरने, अगर नहीं सुधरता है तो फिर एक साम दीजिए संतोष आप अश्लिल्ता के लिए, माफी मागना चाते हो ओडियंसे कि जो हमने गाने गाये, अब मैं सुधर गया हूँ, मेरा काया कल खोगया, आप नहीं गाया हूँ सबसे पहले मैं अश्लिल्ता में गाया नहीं हूँ, इनलों कभी गाया ही नियुक्छी गया हूँ? और जैये तो जग्वे पे जाता हो या जो ही गाना हो मैं सूच समझ कर यह गाया हूँ तो कि मैं जो जाएकी अ भला पहले कि सिर्फ सॅगर भाएंगी तो फिर रावटी सो जये लिदी जायेगी मतला असलिल्टा भी वोलो है असलिल्टा काने का मतलब मैं असलिल्टा को समझ नहीं पाया हूँ कि ओडियंस किस तरीके से काते हैं और जो हमलावर हो किस तरीके से असलिल्टा को मानते हैं जो कि अगर audience असलिता परिभाशा क्या है, मैं का था हूँ यदे असलिल है, मैं इसके दो सब में काना चाहूंगा, यदि असलिता जाहां तक बात है, तो पहले क्या थी, कि जे सेर इस्टर्ड कंपनी होते थी, पहले ये YouTube का जमाना उतना नहीं था, तो उस समय क्या था, कि होकर ये गुजरना पड़ता है, ये YouTube जो है न, 2006 या साथ में आया था, उसके पहले अडियो केशिट चलता था, जब हम उचोटे थे, मुझे आद है कि जब मैं साथ साल का था, तो भरा सर्मा का हीट गाना हुआ था, कि सनीचरे से मुहाओ फुलोले बड़ी धनिया, कुछ इस चामी समय गायकी का दिवाना हुआ आरा जीला कराने वाला था, और गायकों के प्रती हमेशा मेरा रुजान रहा है, अस्नील कुछ लोग अभी लिख रहे हैं पने फेस्टूप पर फिरी का जीज बीना फीस का वकील बन गया है, अपने ही लोग बोलता है कि अस्नील अस पर पथर चला जो किसी की का अर्शा एक बात बोल रहा हूं, खेसारी जी हो यह पहुंझी उसके उपर पथर मार के क्या मिलने वाला है, उसको तो जो बनना ता बन गया, वो अजूबा है सब, एक करोण में किसी मा किसी की मा ने पैदा किया होगा, तो पहुंझ के सारी दिन अर्शी की मूजिक डिरेक्टरों से और सारे राइटरों से, वसपुरिया काका सारे चानल के मादम सही कहाना चाहता है, जो भी नया गायकार है, उसका गाने ना चूरा के गाये, उसकी म्यूजिक ना चूरा के बनाया जाए और नहीं उसके लिलिक्स लिखा जाए, आज मु जो भी एस्टार बन चूके हैं जिसको स्टार बनना है आप अपने बल पे बन गए हैं बने हैं मेहनद के बने हैं तो उसको बरकरार रखे किसी नए गायको का मोका दीजिये चुराइए मत उसको गवायये मत और चीनिये मत उसके मत